Gaza में Israel और हमास की हिंसक लड़ाई अब और खतरनाक होती जा रही है। अब तक अलग अलग हमले करने वाले फिलिस्तीनी प्रतिरोध अब एक होकर इजरायली बलों पर हावी हैं। गाजा के हर कोने से हमास लड़ाके इजरायली फौज पर आग बरसा रहे हैं। इजरायली बलों के लिए गाजा में हर एक कदम पर मौत का साया मंडरा रहा है। दक्षिणी गाजा के खान यूनिस और रफा शहर जंगी मैदान का नए अखाड़ा बने हुए हैं। यहाँ दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर जमकर वार पलटवार कर रहे हैं। खंडहर हो चुके गाजा में अभी भी गोलियों की तड़तड़ाहट, मिसाइलों की गूंज और स्नाइपर्स के घात लगाकर सीधे सटीक हमलों की आवाज सुनाई पड़ रही है। दरअसल Israel के गाजा ऑपरेशन को विफल करने के लिए प्रतिरोध के लड़ाके खतरनाक से खतरनाक हथियारों का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमास के गाजा में फिर से सक्रिय होने से Israel की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई हैं। बावजूद इसके Israel का सैन्य ऑपरेशन गाजा में जारी है। IDF जमीन और हवाई दोनों हमले कर लड़ाकों का सामना कर रहा है। वहीं गाजा की हिफाजत में लड़ रहे हमास लड़ाके छिपकर गुरिल्ला वॉर लड़ रहे हैं, जहां वे इजरायली बलों पर कहर बनकर टूट रहे हैं। यही वजह है कि गाजा अब बहुत बड़ी कब्रगाह बन गया है, जहां लड़ाके घात लगाकर Israel के सैनिकों का शिकार कर रहे हैं। इस कड़ी में एक बार फिर हमास लड़ाकों ने मिलकर किए जोरदार हमले में Israel को बहुत बड़ा झटका दिया है। Al Quds ब्रिगेड ने अपने हालिया हमले का एक फुटेज जारी किया है। इसमें देखा जा सकता है कि उसके लड़ाके Al Qassam Brigade के साथ मिलकर जबरदस्त तरीके से इजरायली फौज पर हमला करते हैं। ब्रिगेड के ज्वाइंट ऑपरेशन में यह हमला दक्षिणी गाजा के रफा शहर के पश्चिम में तेल अल सुल्तान पड़ोस में एक इजरायली टैंक पर किया गया। इस दौरान एक ही बार में Israel का बख्तरबंद टैंक जबरदस्त धमाके से आग का गोला बन गया। इसके अलावा Al Quds ने दावा किया कि उसके लड़ाकों और अल-कसम ने अबू अयाश के जंक्शन पर एक टैंक जैसा मरकबा पॉज को भी निशाना बनाकर तबाह किया। इस खतरनाक हमले का एक वीडियो भी जारी हुआ है। इसमें लड़ाकों के बारूद हथियार ले जाते हुए देखा जा सकता है। टूटी फूटी संकरे रास्ते से गुजरते हुए एक लड़ाके एक खाली खंडहर मकान में दाखिल होते हैं, जहां वह पास में खड़े इजरायली टैंक को निशाना बनाते हैं। ऐसा दावा है कि इस हमले से Israel को अपने गाजा ऑपरेशन में जोरदार झटका लगा है। फुटेज में दिखाया गया है कि दो इजरायली टैंक को बेहद नजदीक से उड़ाने की तैयारी करते हैं। बारूदी हथियार को तैनात करने के बाद दोनों लड़ाकों में इजरायली टैंक को उड़ाने के लिए बटन दबाने की होड़ देखी गई। वीडियो में देखा जा सकता है कि दोनों लड़ाके एक दूसरे को ये कहते हुए सुने जा सकते हैं कि हम बटन दबाएंगे। हालांकि आखिर में दोनों एक साथ बटन दबाने के लिए सहमत हो जाते हैं।
Gaza में प्रतिरोधी गुटों के बीच ज्वाइंट ऑपरेशन अब अहम बात हो गई है, जिसके चलते इजरायली फौज की मुश्किलें सातवें आसमान पर पहुंच गई हैं। तो वहीं hamas के लड़ाके मिलकर ऑपरेशन चलाने से Israel के खिलाफ हमलों की धार मिली है। प्रतिरोधी समूह के हमले अब और खतरनाक और बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाने वाले होने लगे हैं। इससे इजरायली बलों को जान माल दोनों का बड़े स्तर पर नुकसान झेलना पड़ रहा है। लड़ाकों की ओर से अत्याधुनिक हथियारों के इस्तेमाल ने Israel के सामने और कड़ी चुनौती पेश की है। माना जाता है कि hamas के इस नए पैंतरे को भांपने में Israel से बड़ी चूक हो गई है, जिसका खामियाजा उसे Gaza युद्ध में अपने इजरायली फौज के लगातार खोने से उठाना पड़ रहा है। वहीं hamas की सबसे खूंखार military wing Al Qassam brigade ने भी इजरायली बलों के उबलते जोश को ठंडा कर दिया। भीषण हमलों से दहल रहे Gaza में Al Qassam Brigade इजरायली बलों पर कहर बनकर बरसी है। एक बार फिर इसकी एक खौफनाक तस्वीर देखने मिली है। Israel के खान यूनिस शहर में मचाए जमकर उत्पात से भड़के लड़ाकों ने पूर्व के अल जाना इलाके में एक बैरल ग्राउंड विस्फोटक के साथ एक इजरायली मरकवा टैंक को निशाना बनाया। इतना ही नहीं, इजरायली खेमे में खलबली मचाने वाले Al Qassam Brigade ने जलाटा में इजरायली फौज के होश उड़ा दिए। दरअसल इजरायली सेना मरकवा टैंक में सवार होकर आगे बढ़ रही थी। इस दौरान घात लगाए लड़ाकों ने अल यासीन 105 शेल से सटीक और जोरदार वार किया, जिसकी जद में आया टैंक ब्लास्ट से धू धू कर जलने लगा। Gaza और इजरायली बलों के बीच खड़ी Al Qassam Brigade ने सिर्फ यही नहीं तहलका मचाया। समूह ने दावा किया कि लड़ाकों ने अपने हमलों की गूंज से इजरायली राजधानी तेल अवीव को हिला देने का दमखम रखा। ब्रिगेड ने इजरायली कार्रवाई का मुंहतोड़ जवाब देते हुए तेल अवीव और उनके उपनगरों पर दो एम नाइन्टी रॉकेट से बमबारी की। ब्रिगेड ने अपने दावे की पुष्टि करते हुए एक वीडियो भी जारी किया। इसमें देखा जा सकता है कि एम नाइन्टी रॉकेटों का Israel पर दागने के लिए लड़ाके पहले पुख्ता तैयारी करते हैं। इस दौरान लड़ाके जमीन में गड्ढा कर भारी भरकम विस्फोटकों से लदे रॉकेटों को Israel की ओर तैनात करते हैं। इसके बाद टाइमर सेट कर एक साथ दोनों रॉकेट्स को Israel की ओर भेजते हुए दिखाया जाता है।